नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, विश्व के प्रमुख संगठन और उनके मुख्यालय की ट्रिक्स के माध्यम से आज हम पढ़ेंगे, जो कि ट्रिक्स के अनुसार हमें आसानी से याद किया जा सकता है। नंबर वन, जेनेवा में स्थित अंतर्राष्ट्रीय संगठन यानी नंबर वन विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन I L O, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन I S O, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संगठन I T U, संचार राष्ट्र मानवाधिकार परिषद U N H R C, red cross, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग यू एन एच सी आर. दोस्तों, ये सभी संगठन जेनेवा में स्थित हैं। तो इसको ट्रिक के माध्यम से कैसे याद करेंगे? तो ट्रिक, एक बौद्धिक संपदा का धनी व्यक्ति जो अत्यधिक श्रम करता है, जो व्यक्ति व्यापार करने के लिए जिनेवा गया और उसको I S O certificate मिल गया, लेकिन वहाँ का मौसम बहुत ख़राब था, इसलिए उसका स्वास्थ्य बिगड़ गया। वहाँ पर कोई दूरसंचार की व्यवस्था नहीं थी जिससे वह अपने परिवार से संपर्क नहीं कर पाया। इस कारण उसके मानवाधिकारों का उल्लंघन हुआ। तब रेड क्रॉस सोसाइटी ने उसे शरणार्थी घोषित कर दिया। तो एक बौद्धिक संपदा से बौद्धिक विश्व बौद्धिक संपदा संगठन हो गया और आपका श्रम से अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन हो गया, व्यापार से विश्व व्यापार संगठन हो गया, I S O से आपका अंतर्राष्ट्रीय मानवीकरण संगठन हो गया और मौसम से विश्व मौसम विज्ञान संगठन हो गया और स्वास्थ्य से आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन हो गया और दूरसंचार से आपका अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संगठन हो गया तथा मानवाधिकार से संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद हो गया और रेड क्रॉस सोसाइटी से रेड क्रॉस हो गया, रेड क्रॉस संगठन हो गया यानी ऑर्गेनाइजेशन हो गई तथा शरणार्थी से संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्च आयोग हो गया। तो ये ट्रिक थी जेनेवा में जितने भी स्थित हैं, इस ट्रिक के माध्यम से हम याद किया जा सकता है। अगला देखते हैं वाशिंगटन में स्थित अंतर्राष्ट्रीय कुछ प्रमुख संगठन जो कि इस प्रकार हैं: विश्व बैंक संघ, विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम या अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। तो इसका ट्रिक है, अमेरिका सबसे शक्तिशाली देश है जो संयुक्त राष्ट्र में वित्त, बैंक, मुद्रा और विकास के महत्वपूर्ण संघ अपनी राजधानी वाशिंगटन में रख दिया है। इस ट्रिक की सहायता से आपको यह समझना है कि वित्त यानी पैसों से संबंधित या पैसों से जो भी संबंधित है सभी संगठन मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित हैं।
वियना में स्थित अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो कि इस प्रकार हैं: पेट्रोलियम उत्पादक देश का संगठन ओपेक, विश्व व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि सीटीबीटी, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी आईएईए, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन यूनिडो। इसकी ट्रिक है पेट्रोलियम और परमाणु के कारण वियना का औद्योगिकरण विकास हुआ, जो कि इस ट्रिक को माध्यम से सारे याद किए जा सकते हैं। अगला देखते हैं रोम में स्थित अंतर्राष्ट्रीय श्रम यानी संगठन, तो खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ, विश्व खाद्य कार्यक्रम डब्ल्यूएफपी। तो विश्व में खाद्य से संबंधित संगठनों के मुख्यालय इटली की राजधानी रोम में स्थित हैं, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। लंदन में स्थित अंतर्राष्ट्रीय संगठन यानी एमनेस्टी इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन और राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ, जो कि ट्रिक के माध्यम से याद किया जा सकता है। तो इसकी ट्रिक है, इसकी ट्रिक है समुद्र को अपने अधीन रखने के लिए सभी राष्ट्रों को मंडल बनाना चाहिए, जैसे लंदन में राष्ट्रमंडल बनाया है। इस ट्रिक के माध्यम से लंदन में स्थित प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को याद किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, और अब लाएंगे हम अगली वीडियो, देखेंगे अगले दिन। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे लाइक करें तथा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें तथा साथ में प्रेस बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो गुड बाय दोस्तों।